दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ कि कैसे दोस्तों आप पोस्ट मैट्रिक e kalyan का स्कॉलरशिप भर सकते हो। दोस्तों यहाँ पे पूरा फुल प्रोसेस आपको लाइव करके दिखाने वाला हूँ, ए टू जेड पूरा यहाँ पे रजिस्ट्रेशन से लेके फाइनल सबमिट करने तक आपको लाइव प्रोसेस इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ। तो इस वीडियो को आखिरी तक बने रहना। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पे आपको हर छोटी बड़ी अपडेट सबसे पहले आपको मिल जाता है। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्लियर यहाँ पे कर देता हूँ कि आपको दोस्तों यहाँ पे लाइव प्रोसेस दिखाने वाला फुल, क्योंकि दोस्तों वीडियो लंबा होगा तो आखिरी तक बने रहना, तभी आपको समझ में आएगा। अदरवाइज दोस्तों यहाँ पे वीडियो को स्किप करते हो तो आपको कुछ भी समझ में यहाँ पे नहीं आने वाला है, इसलिए दोस्तों इस वीडियो को आखिरी तक बने रहना। तो सबसे पहले आपको e kalyan के पोर्टल पे आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या तो डायरेक्टली गूगल में आप e kalyan सर्च करोगे तो इस पोर्टल पे आ जाना। यहीं से दोस्तों आप सबसे पहले आपको करना है। तो सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे देखते हो कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन दिख रहा है, यहाँ पे देख भी सकते हो कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन। आपको दोस्तों इसी वाले बटन पे क्लिक कर देना है। कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन बटन पे जैसे ही क्लिक करोगे तो नेक्स्ट प्रोसेस इस टाइप से आपको इंटरफेस खुल जाएगा। यहाँ पर दोस्तों साफ साफ डिटेल्स कुछ भरने को है। सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हो, सबसे पहले आपका आधार नंबर भरना है। आधार नंबर भरोगे तो ऑटोमेटिक आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे सिलेक्ट जेंडर करना है, मोबाइल नंबर डालना है। उसके बाद वेरीफाई आधार डिटेल बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आधार डिटेल बटन पे क्लिक करोगे तो आपके आधार कार्ड में जो भी डिटेल्स रहेगा ऑटोमेटिक सारा कुछ भरा जाएगा। यहाँ पे अगर आप गलती भी भरते हो तो ऑटोमेटिक सही हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको पासवर्ड बनाने देगा नीचे में, तो आपको एक पासवर्ड बना लेता है। पासवर्ड कैसे बनाना है यहाँ पर देख सकते हो साफ साफ दिया गया है कि आप जो भी पासवर्ड बनाओगे वो एट द रेट वगैरह जो भी है हैशटैग इस टाइप से एट द रेट बड़ा अक्षर छोटा अक्षर 1 2 3 इस टाइप से आपको पासवर्ड बना लेना है। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर देते हो तो आपके मोबाइल पर भी एक मैसेज चला जाएगा जिसमें साफ साफ बताया जाएगा कि आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो चुका है। अब दोस्तों सबसे पहले आपको होम बटन पर क्लिक कर देना है। ये दोस्तों रजिस्ट्रेशन प्रोसेस था, मैं आपको क्लियर समझाऊंगा तो वीडियो को आखिरी तक बने रहना। तो चलिए मैं आपको नेक्स्ट प्रोसेस अब आपको बताता हूँ। पहला प्रोसेस आपका रजिस्ट्रेशन का कंप्लीट हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको सबसे पहले यहाँ पे दोस्तों आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा तो आपको कैंडिडेट लॉगिन पोस्ट मैट्रिक दिख रहा है लाल कलर में, आपको इसी बटन पे क्लिक कर देना है। इस पे दोस्तों जैसा ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे दो तरीके से लॉगिन करना है। अगर दोस्तों आप झारखंड में पढ़ाई करते हो तो आपको post matric within state पे क्लिक करना है। अगर दोस्तों आप झारखंड से बाहर के राज्य में पढ़ते हो लेकिन झारखंड के रहने वाले हो, अगर आप स्कॉलरशिप अप्लाई करना चाहते हो तो पोस्ट मैट्रिक आउटसाइड में करना है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको मैं यहाँ पे स्टेट वाला को यानी कि झारखंड राज्य में ही पढ़ने वाला पे करने वाला हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे ये वाले बटन पे क्लिक कर देना है, post matric within state login button पे क्लिक करना है।
जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे लॉगिन बटन पे आ जाएगा इस टाइप से कैंडिडेट लॉगिन का। जैसे दोस्तों यहाँ पे आप मोबाइल नंबर से भी कर सकते हो, ईमेल आईडी से भी। तो सबसे पहले यहाँ पे मोबाइल नंबर पे क्लिक है तो मोबाइल नंबर डालना है। उसके बाद रजिस्ट्रेशन करते टाइम जो भी पासवर्ड डाले थे उसको डालना है। उसको ये वाला same to same captcha code को यहाँ पे डालना है, फिर लॉगिन बटन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं फटाफट से भर लेता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो मैं सब कुछ भर दिया, उसको लॉगिन बटन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर दोस्तों लाइव आपको दिखाऊंगा तो वीडियो को आखिरी तक बने रहना। इस टाइप से इंटरफेस खुल जाएगा जैसे ही आप लॉगिन करोगे तो। यहाँ पे दोस्तों आपका रजिस्ट्रेशन का पूरा डिटेल्स खुल जाएगा, आपका नाम, गाँव, सब कुछ, जो कि मैं हाइड कर दिया हूँ। आपको दोस्तों स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन जैसे ही करोगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाता है अप्लाई ऑनलाइन का। आपको दोस्तों अप्लाई ऑनलाइन बटन पे क्लिक कर देना है। इस वीडियो को आखिरी तक बने रहना, आपको कंप्लीट जानकारी यहाँ पे बताने वाला हूँ। अप्लाई ऑनलाइन बटन पे जैसे ही क्लिक करोगे तो नेक्स्ट प्रोसेस खुल जाएगा। थोड़ा सा दोस्तों यहाँ पे बिल्कुल से धीरे से खुलता है तो आपको वेट कर लेना है, बैक बटन नहीं दबाना है। अब दोस्तों इस टाइप से इंटरफेस खुल जाएगा, आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन जैसे ही करोगे तो यहाँ पे सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे देखते हो आपका आधार नंबर शो कर जाएगा बिल्कुल से ऊपर में, जैसे कि आप स्क्रीन पर भी देख सकते हो। अब दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे देखते हो टेंथ का डिटेल यानी कि दसवां क्लास का डिटेल्स यहाँ पे भरने को देगा। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे मैट्रिक दसवीं पास किस में किए हो, आप रेगुलर हो, सप्लीमेंट हो, सीबीएसई हो, जैक हो, क्या हो। तो यहाँ पे दोस्तों जैक से हम किए हैं तो जैक भर देते हैं। यहाँ पे दोस्तों जिसका भी अप्लाई कर रहे हैं वो बारहवीं क्लास का है, तो बारहवीं के एग्जाम्पल के रूप में मैं करने वाला हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले प्रवेश संख्या यानी कि admit card number, admit card number दोस्तों यहाँ पे कुछ भी, चलिए मैं एग्जांपल के लिए मैं यहाँ पे भर देता हूँ। आपको भी यहाँ पे अपना एडमिट कार्ड नंबर भर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सबसे पहले कौन सा ईयर में आपका यहाँ पे मैट्रिक पास किए हो उसको यहाँ पे भर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पे 2017 में लिख देता हूँ। जैसे यहाँ पे देखते हो डेट ऑफ बर्थ ऑटोमेटिक आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे कितना नंबर टोटल का था, कितना लाए थे वो भर देना है। उसके बाद कितना ए ग्रेड है, बी ग्रेड है, क्या है वो भरना है। तो सबसे पहले दोस्तों 500 नंबर का टोटल एग्जाम था हमारा, तो 500 भर दिया। उसमें दोस्तों 400 आया था तो 400 मैं भर देता हूँ। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करूँगा तो यहाँ ग्रेड क्या था, ग्रेड दोस्तों ए भर देता हूँ क्योंकि ए डिवीजन था। अब दोस्तों आपको इस टाइप से आपका दसवीं का डिटेल पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब आपको स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर दोस्तों देखते हो आपका पर्सनल डिटेल्स यहाँ पे भरना है। सबसे पहले तो आपका नाम दिखाई दे देगा इस टाइप से। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है देखते हो माता पिता जीवित हैं। अगर दोस्तों जीवित हैं तो यस करना है, नहीं है तो नहीं। यस है तो यस कर देना है इस टाइप से। माता पिता भी जीवित हैं, माता पिता जीवित हैं, सब कुछ है, क्या अभिभावक के साथ रहते हो, यस कर देना है इस टाइप से। इस टाइप से करने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करना तो सबसे पहले यहाँ पे आपका माता जी का नाम भरने को दे रहा है। तो चलिए मैं कोई एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे मैं इस टाइप से भर देता हूँ। एग्जाम्पल के लिए कुछ भी नाम लिख देता हूँ। उसके बाद दोस्तों माता का व्यवसाय, आपकी माता क्या करती है, नॉट वर्किंग, हमारी माता कुछ भी नहीं करती है तो कुछ भी नहीं है। उसके बाद दोस्तों आपका गार्जियन, अभिभावक का नाम, यहाँ पर दोस्तों कुछ भी डाल सकते हो, अपना माता पिता, भाई बहन किसी का भी डाल सकते हो। तो चलिए मैं यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, राजू लिख देता हूँ।
यानी कि राजू लिख देता हूँ यहाँ पे। उसको सिलेक्ट यहाँ पे रिलेशन क्या है उससे, तो ब्रदर है तो ब्रदर मैं इस टाइप से कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखते हो फैमिली इनकम, यानी कि आपका इनकम सर्टिफिकेट में जो भी इनकम सर्टिफिकेट में बना हुआ है तो वो भर देना है। तो चलिए मैं एक लाख नब्बे हज़ार यहाँ पे भर देता हूँ, इस टाइप से भर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखते हो कैटेगरी, आप कौन से कैटेगरी में हो, S T S C O B C, B C है तो बी सी भर देना है। उसके बाद दोस्तों पिता के व्यवसाय क्या करते हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड भर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखते हो पैन नंबर पिता का और यहाँ पे आधार नंबर भरने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप इसको बिल्कुल से छोड़ देना। अब दोस्तों नेक्स्ट स्टेप आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन जैसे ही करोगे तो आपका दोस्तों कॉलेज का डिटेल को यहाँ पे भरने को देगा। सबसे पहले दोस्तों आपका जिला, कौन से जिला में कॉलेज है उसका दोस्तों यहाँ पे फटाफट से भर देना। जैसे दोस्तों मैं एग्जांपल के लिए गुमला जिला को ले लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों उसका ब्लॉक, कौन सा ब्लॉक है उसको यहाँ पे भर देना है। तो चलिए मैं यहाँ पे कोई एक ब्लॉक को सिलेक्ट कर देता हूँ आपको दिखाने के लिए। इस टाइप से आ जाएगा, ओके बटन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपका कॉलेज का डिटेल्स यहाँ पे भरने को देगा। तो सबसे पहले आपका कॉलेज जो भी है कॉलेज को यहाँ पे भर देना है इस टाइप से। जैसे यहाँ पे देख सकते हो ऑटोमेटिक सब कुछ आ जाएगा। अब दोस्तों इस टाइप से आएगा तो स्क्रॉल डाउन कर देना है। स्क्रॉल डाउन जैसे ही करोगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन आ जाता है कॉलेज एडमिशन नंबर। यहाँ पर दोस्तों आपका एडमिशन नंबर जो भी है उस एडमिशन नंबर को भर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर राइट साइड में प्रवेश तिथि, यहाँ पे प्रवेश तारीख बोल रहा है तो आपको यहाँ पे तारीख सेलेक्ट कर लेना है। अभी जो जितना तारीख को यहाँ पे किए थे उस तारीख को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपका कोर्स, आपका कोर्स कौन सा कोर्स है, आप आर्ट्स कॉमर्स साइंस हो तो दोस्तों यहाँ पे हमारा कॉमर्स है तो इंटरमीडिएट ऑफ कॉमर्स यहाँ पे सेलेक्ट कर देता हूँ। अब दोस्तों कौन सा ईयर में हो तो यहाँ पे सेकेंड ईयर में है। छात्रवृत्ति आप दोस्तों हॉस्टल में रहते हो या तो घर में रहते हो। यहाँ पे दोस्तों डे स्कॉलर हैं तो डे स्कॉलर मैंने भर दिया। अब दोस्तों स्क्रॉल डाउन आपको कर देना है। अब दोस्तों स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे सेलेक्ट करने को देगा। तो सबसे पहले दोस्तों आपके रिजल्ट के हिसाब से करना है तो यहाँ पे मैं डिवीजन सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों पिछले साल आप किस में करते थे, कौन से क्लास में अध्ययन करते थे, तो दोस्तों यहाँ पे हमारा इलेवेंथ था तो इलेवेंथ मैं लिख देता हूँ, या तो दोस्तों इस टाइप से इलेवन इस टाइप से आपको लिख देना है। जैसे दोस्तों पिछले क्लास में हमने ग्यारहवीं में था तो ग्यारहवीं भर दिया। उसके बाद दोस्तों कैटेगरी आपका सी जे थे तो फर्स्ट डिवीजन यहाँ पे भर देता हूँ। पिछले साल कितना था तो यहाँ पे मैंने भर दिया 500, जिसमें हमारे को मिला था 400, यानी कि 400 मिला था तो 400 हमने भर दिया इस टाइप से। अब दोस्तों ये हो गया। अब दोस्तों आपका एड्रेस भरने को दे रहा है तो सबसे पहले आपका एड्रेस का जिला यहाँ पे भरने दे रहा है। आप कौन से जिला से हो तो जिला को यहाँ पे भर देना है। इस टाइप से दोस्तों एग्जांपल के लिए मैं भर रहा हूँ। उसके बाद आपका पिन कोड भी आपको भर देना है। तो चलिए मैं पिन कोड भी यहाँ पे भर दिया, जैसे यहाँ पे देख भी सकते हो। अब दोस्तों इस टाइप से आएगा। उसके बाद आपका एड्रेस जो भी है उस एड्रेस को यहाँ पे भर देना है। अब दोस्तों एड्रेस भरने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है। एड्रेस भरने के बाद दोबारा से उसी चीज़ को यहाँ पे कर देना है, जो जो आपका था उसी को फटाफट से यहाँ पे भर देना है, सेम टू सेम। जैसे दोस्तों मैंने पूरे डिटेल्स में भर दिया यहाँ पे परमानेंट एड्रेस और कम्युनिकेशन एड्रेस।
इस टाइप से आ गया। अब दोस्तों यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे अपलोड डॉक्यूमेंट, सबसे पहले दोस्तों आपका एक पासपोर्ट साइज का फोटो अपलोड करना है। यहाँ पे दोस्तों फोटो अपलोड करना है, वो दोस्तों जेपीजी फाइल में होना चाहिए और एक एमबी से कम होना चाहिए, अदरवाइज दोस्तों आपका फोटो अपलोड नहीं होना नहीं होगा। इसलिए आपको यहाँ पे चूज फाइल बटन पे क्लिक करके फोटो अपलोड कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो सबसे पहले आवासीय प्रमाण पत्र को अपलोड कर देना है। यहाँ पे देख सकते हो रेसिडेंट सर्टिफिकेट। उसके बाद आपका कितना तारीख को यानी कि इशू हुआ था उसका यहाँ पे सर्टिफिकेट का नंबर यहाँ पे भर देना है। उसको उसका डेट भी यहाँ पे भर देना है। जैसे यहाँ पे देख सकते हो कितना तारीख को इशू हुआ था उसका यहाँ पे सर्टिफिकेट नंबर भरना है, उसको दिए भरना है। इसी टाइप से दोस्तों उसके बाद यहाँ पे जाति प्रमाण पत्र का यहाँ पे अपलोड कर देना है। उसको जाति प्रमाण पत्र का नंबर भरना है, कितना तारीख को इशू हुआ था वो भरना है। उसको दोस्तों यहाँ पे इनकम सर्टिफिकेट को भर देना है। सेम टू सेम दोस्तों यहाँ पे देखते हो इनकम सर्टिफिकेट का नंबर भरना है। उसके बाद कितना तारीख को यानी कि हुआ था, इशू हुआ था उसको भरना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो उसके बाद आपका कॉलेज का बोनाफाइड सर्टिफिकेट को अपलोड करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे पिछले साल का मार्कशीट, यानी कि दोस्तों आप बारहवीं का कर रहे हो तो एलेवेंथ का मार्कशीट यहाँ पे अपलोड कर देना है। उसके बाद दोस्तों यही वाला same to same captcha code को यहाँ पे भरना है। उसको दोस्तों प्रीव्यू बटन पे क्लिक कर देना है। प्रीव्यू बटन पे जैसा ही क्लिक करोगे तो आपका जितना भी भरे थे एक दोस्तों डेमो के रूप में खुल जाएगा। उसको दोस्तों पूरे से आपको देख लेना है। अगर दोस्तों सब कुछ सही है तो आपको सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। आपको दोस्तों एक रिसिप्ट मिल जाएगा। यहाँ पर दोस्तों सिर्फ और सिर्फ मैं आपको बताने के लिए किया, इसको मैं अच्छे से सही सही भर लूँगा। उसके बाद दोस्तों मैं सबमिट करूँगा। तो इसलिए दोस्तों आपको सिर्फ और सिर्फ डेमो के लिए मैं आपको दिखा दिया। यहाँ पे दोस्तों एक चीज़ मैं आपको क्लियर आपको कर देता हूँ, अगर आपको भरने नहीं आता है तो आप खुद से ना भरें, अदरवाइज एक बार गलती होने के बाद एडिट नहीं होता है। उसके बाद दोस्तों आपको पछताना पड़ जाएगा और आपको यहाँ पे स्कॉलरशिप भी नहीं मिलेगा। अगर दोस्तों आप खुद से भरना जानते हो तो ही भरना, अदरवाइज दोस्तों आप किसी कैफ़े में जाके वहां पर भरवा सकते हो। बाकी दोस्तों अगर मेरे थ्रू आप भराना चाहते हो, अपना अप्लाई करवाना चाहते हो तो दोस्तों मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो करना, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं दोस्तों आपका तुरंत से तुरंत सही सही अप्लाई करके मैं आपको कॉल में लूँगा, लाइन पर रखूँगा। उसके बाद दोस्तों आपको अप्लाई कर दूंगा ऑनलाइन, आप घर बैठे भी अप्लाई करवा सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में यही से आपको जानकारी देना था। जानकारी अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। बाकी दोस्तों आप ऑनलाइन सर्विस का फ़ायदा लेना चाहते हो, आप मेरे से अप्लाई करवाना चाहते हो तो मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो करके मैसेज जरूर से जरूर कर सकते हो। बाकी दोस्तों इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।